इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। ग्रेवियन पाउच प्रोएंथोसाइनिन से भरपूर होता है, जो ज्यादातर ग्रेपसीड के अर्क में पाया जाता है और इसके कई स्वास्थ्य लाभों के लिए बड़े पैमाने पर उपयोग किया जाता है। यह आमतौर पर कोलेस्ट्रॉल और रक्तचाप को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है और इसका उपयोग एथेरोस्क्लेरोसिस से जुड़ी बीमारियों के लिए भी किया जा सकता है और हृदय रोगों के जोखिम को कम करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मुख्य रूप से हृदय की स्थिति में सुधार करने के लिए उपयोग किया जाता है क्योंकि यह धमनियों में कोलेस्ट्रॉल और वसा के निर्माण को कम करने में मदद करता है। दो, हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद करता है क्योंकि यह हड्डियों की ताकत को बढ़ाता है और हड्डियों की दुर्बलता से जुड़े जोखिम को कम करता है। तीन, यह एंटीऑक्सीडेंट का एक समृद्ध स्रोत है और रक्त वाहिकाओं को होने वाले नुकसान को कम करता है। चार, इसका उपयोग संज्ञानात्मक कार्यों में सुधार करने और अल्जाइमर के जोखिम को कम करने के लिए भी किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।